विधायक की फोर व्हीलर इनोवा कार को भोपाल जाते समय नयाखेड़ा हाईवे के निकट ट्रक ने मारी टक्कर, कोई जनहानि नहीं, बड़ा हादसा टला। Mandsaur विधायक का वाहन आज दोपहर में दुर्घटनाग्रस्त हो गया। हालाँकि हादसे में कोई जनहानि नहीं हुई, लेकिन बड़ा हादसा टल गया है। Mandsaur विधायक यशपाल सिंह सिसोदिया ने बताया कि आज दोपहर में वे अपनी पत्नी, ड्राइवर एवं गनमैन के साथ भोपाल के लिए Mandsaur से रवाना हुए थे। Mandsaur नयाखेड़ा हाईवे के यहाँ पर सड़क हादसा हो गया, जिसमें विधायक यशपाल सिंह सिसोदिया ने बताया कि हाईवे पर गाय का बछड़ा आने से संतुलन बिगड़ गया। हमारी इनोवा फोर व्हीलर गाड़ी को ट्रक ने टक्कर मार दी। हादसा काफी खतरनाक था, पर इसमें किसी को कोई भी चोट नहीं आई है, बस गाड़ी क्षतिग्रस्त हुई है। इस हादसे की सूचना जब Mandsaur वासियों को लगी तो सभी लोगों ने हालचाल जानने के लिए तुरंत फोन पर संपर्क किया और उसके बाद विधायक यशपाल सिंह सिसोदिया ने अपने ट्विटर हैंडल पर सभी को बताया कि मैं सुरक्षित हूं और मेरा परिवार भी सुरक्षित है, किसी को कोई भी चोट नहीं आई है और मैं भोपाल के लिए रवाना हो गया हूं। विधायक यशपाल सिंह सिसोदिया ने बताया कि भोपाल में सुबह मुझे कार्यशाला में शामिल होना था। दोपहर में वे यशनगर स्थित अपने निवास से निकले थे। शहर से करीब 10 किलोमीटर दूर महू नीमच फोरलेन हाईवे नयाखेड़ा के निकट उनकी इनोवा फोर व्हीलर को एक ट्रक ने टक्कर मार दी। हादसे में विधायक का वाहन डैमेज हो गया है, लेकिन गनीमत रही कि इनोवा फोर व्हीलर में सवार विधायक यशपाल सिंह सिसोदिया, उनकी पत्नी और गनमैन वाहन चालक में से कोई घायल नहीं हुआ। हादसे की सूचना पर कोतवाली थाना प्रभारी और नयाबादी थाना पुलिस भी मौके पर पहुँची। विधायक सिसोदिया ने बताया कि कल भोपाल में होने वाली कार्यशाला में उन्हें शामिल होना था। प्रदेश भाजपा प्रवक्ता होने के नाते उनकी जिम्मेदारी बढ़ जाती है, लिहाजा अर्जेंट भोपाल पहुँचना था, इसलिए वे दूसरा वाहन लेकर भोपाल रवाना हो गए। हादसे में खरोंच तक नहीं आई, इसके लिए उन्होंने ईश्वर का धन्यवाद दिया। कोतवाली थाना प्रभारी अमित सोनी ने मीडिया से चर्चा करते हुए मंगलवार को दो बजकर बीस मिनट पर बताया।
हाँ, सूचना मिली थी, अपने वाहन से जा रहे थे और गाय का बछड़ा आ जाने से रास्ते में कुछ दुर्घटना हुई है, लेकिन दुर्घटना में कोई चोट नहीं लगी है, सभी सुरक्षित हैं। उनको अभी घटनास्थल से रवाना कर दिया है। थाना दलोदा का क्षेत्र है, थाना प्रभारी दलोदा अभी आकर आगे की शेष कार्रवाई करेंगे।
सर कौन कौन सवार थे गाड़ी के अंदर?
गाड़ी में विधायक जी और उनका परिवार था।